तो हेलो इस्टुएंट्स वेलकम बैक तो माइ व्यूटूब चैनल स्वी स्टेडी क्लासेस 9-3-3-5 पर तो इस्टुएंट आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक को डिल करने वाले हैं आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे स्टुएंट्स अगर हम बात करें तो सुक्राण की सरचना के बारे में आज की इस वीडियो के अंदर डिसकस करेंगे आपको टोटल सुक्राउंड की सरचना उसका चित्र एकदम अच्छे तरीके से मैंने आप लोगों के लिए बनाया हुआ है आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपका स्पर्म का चित्र होता है इसमें सारी चीज एक एक पार्ट को एकदम बहतर तरीके से हम आपको समझाएंगे एनकी स्पर्म में कितने पार्ट होते हैं कितने पार्ट और किस पार्ट में किस चीज का क्या कारी होता है किस का कैसे निर्माड होता है इन सारी चीज के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि बहुत सारे doubt रहते हैं कि अगर सर हमसे बच्चो question पोचते हैं कि सर अगर हम बात करें तो एक बार में इस सीमेन में कितने तक स्पर्म हो सकते हैं और उसमें से कितने ऐसे होने चाहिए जो होने ही चाहिए अगदम fit और fine होने चाहिए ताकि वो एकदम एक normal fertilization के रिया हो सके तो इन सारी चीजों के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर बच्चों हम discuss करेंगे A to jet ग्यान जो है इस वीडियो में के अंदर इस topic से related हम लोग ले लेंगे इस topic से related एकदम बहतरीन question करेंगे जो आपके board exam के अंदर आप से पूछे जा सकते हैं तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए हम वीडियो को सुरू करेंगे तो I hope आपको एक वीडियो अच्छे से पसंद आएगा और आपको पसंद आने के बाद आपको समझ आ जाएगा और आपकी तयारी भी अच्छे तरीके से हो रही होगी तो देखिए बच्चों अगर हम बात करते है इस्पर्म की तो इस्पर्म जो होता है वो किसके अंदर होता है बच्चों सीमेन के अंदर होता है यहनि कि स्पर्म जो हमारा होता है वो बीर जो होता है उसके अंदर बहुत सारे स्पर्म होते हैं यहनि कि अगर हम बात करते हैं एक बार में इसकलित बीर करते हैं उसमें 20 से 30 कड़ोर हमारे क्या हो सकते हैं बच्चों इस्पर्म हो सकते हैं तो आईए सबसे पहले इस्पर्म के हम भाग की बात कर लेते हैं तो दीखे सबसे पहले इस्पर्म के बारे में कुछ बेसिक जानकारी देख लीजे कहता है सुक्राण सूचम दर्सी होते हैं यड़ो स्पर्म हैं यड़ो वे बच्चों कैसे होते हैं वे परमेुसी होती हैं , उनिकि मैक्रो मेटर होती है मैहत्यून के दौरान पुरुष 20-30 स्पर्मिक्राण tillौर डिरेक्ट आपके बोर्ड के एक्जाम में पूछा जा सकता है objective question कि एक बार में इस खलित इस पर्म की संक्या तो 20 से 30 कडोर होती है ठीक है देखिए और बात होती है इसमें आप एक note point डाल के लिख लेंगे क्योंकि ये बात बहुत important है और कोई आपको नहीं बताता है मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बात आपके लिए कितनी important है देखिए ये हो सकता है यहां से question पूछा जा सके क्योंकि board exam जो है अब एकदम आजीब तरीके से question पूछ रहा है आपने board exam 2023 का paper देखा होगा कितना टप paper था बच्चों भाई होगा एकदम घुमा के question पूछते यानि कि पिछली साल के एकदम बदल दिया paper तो आप बच्चों बता दे हम आपको एकदम बदल के हम पढ़ाएंगे आपको एकदम बेहतरीन तरीके से ताकि आपके board के exam में हर एक question आपको जब कैसे हो क्या हो आकरत आकार में होने चाहिए एकदम सामान यानि कि नोर्माल जिसमें से सामान जनन च्छमता के लिए उसमें भी क्या सामान जनन च्छमता के लिए कितने होने चाहिए चार चालिस प्रत्सत स्परम गतसील होड़ाले होने चाहिए यानि कि ऐसा नहीं उनमें गती ना हो बुन ना पहुंची हो बात तक उसमें 40% सुक्राउड़ों ऐसे होने जो एकदम धमाकेदार रेस में आगे निकल जाएं इस पीड से चलें गत्सीर होने चाहिए ठीके बच्छों फिर बाद आती स्पर्म के भाग इसके भाग इसके चार भाग होते हैं कौन कौन से होते हैं यह जो उपर वाला आपको टोपी जैसी सरचना हैड हो गया यह आपको जो मुड़ी होई सरचना यहां पर लिखा हुआ यह यानि कि गृवा यानि कि गर्दन यह जो मद्ध भाग है जिसमें माइटो कॉंड्रिया है है हमारा आज मद्ध भाग और यह हमारा पुष्च है और चार एक दो तीन और एक चार भाग है ठीक है बच्छो तो दीखिए इन सारे चारो भागों को मैं एक बार पढ़ लेते हैं इसमें जो ऊपर होता है सबसे वो क्या हमारा होता है बच्छो जीव द्रब विकला यानि कि जो आपको यह वाली लेर दिख रहे यह जीव द्रब विकला है यानि कि इसको प्लाजमा मेंब्रेन कहते हैं फिर हमारा होता है एक्गर पिंडक यानि कि जिसको एक्रोसोम कहते है इसी में हमारा hyaluronidage अभी मैं आपको लिखाऊंगा क्या होता बच्चों? इसी के अंदर hyaluronidage अज्ञाइम होता है जो क्या करता है? ओबा जो होता है? अनार होता है उसकी भित्ती को भेधने का कारी करता है क्योंकि आपने पड़ा होगा जो ओबाम होता है उसकी उपरी वाली जो लेर होती जिसको हम कहते है जो ना पहलू सुड़ा उसी लेर को भेदने के लिए अगर पिंड़क में ही एक एक ज्ञाइम होता जिसको कहते है हाली रोनी डेज जो क्या करता है उस लेर को भेदने का कारी करता है फिर हमारा आता है मद्धिवाग और फि फिर हमारा आता है नेक, ये जो आपको नेक जो गरदन दिखाई रही है, इसमें क्या ये जो आपको लाल वाले स्टेक्टर दिखाई रहा है ये 。」 topics थेक पिर इसके नीचे जब आप बढ़ते है तो हमारा आता है मत्डवाग जिसमें माइटोकंड्रियाय इसको कहते है इसमें में आपना रखे है इस उनलाल वाले पिंसे में बना रखे इसमें वाइभावीटत्रा psychologists है underwater he is the groundwater Scottandria कोaldry का हिंदीमें कहते हैं इ buckets जो माइटो कंड्रिया है क्या कार करते हैं बच्चों जो माइटो कंड्रिया होते हैं यह जो स्पर्म होता है गति करता आपको दिखाई देता है अगर आप 3D में देखेंगे तो गति किसके कारण करते हैं अभी पैचे मैंने पढ़ा है कैसे होने चाहिए गतिसील आवस्यक हो एकदम मुवमेंट कराता है, ये नीचे लिखा, इस परम की सरचना, आप इस डाइगराम को अच्छे से बना लेंगे, ठीक है बच्चों, पूरा डाइगराम आप देख लीजे, इस प्रकार से आपको डाइगराम बनाना है, ठीक है, आपको नोमिनेज भी अच्छे से कर लेन हाई ठीक है अब हम सारे अनको करती पड़लेते हैं देखिये इसके चार होते है सबसे पहले बात करें इसकी सीर की देखें बैसो क्या कह 와 है है मतलब होता सिर सिर इस सबसे मुख्य भाग है इसी भाग में अंडाकार केंदर कुपस्तित होता इसे चमक वह जिर Kaitdo तक आपको दिख रहाए इतना जो है वह अगदम चम्मच दिख रहा है नीचे चमच की घुंडी एक चममच बिख रहाए आगे वाला इससे आप खाना खाते है ठीक है चमच की आकार का होता है इसके सीरस भाग पर एक्रोसम क्या आक्योंच को हिन्दी में अगर पिंड़क इसके नीचे का भाग गिरीवा की तो देखें गिरीवा में क्या कह रहा है यह भाग छोटा होता है यह भाग कैसे है बच्छो सबसे छोटे भाग है जरा सा मुड़ा हुआ भाग इतना ही है गिरीवा यह भाग सबसे छोटा और इसी भाग में तारक के अंदर उपस्तित, तारक काय या तारक के अंदर, इसी भाग में क्या उपस्तित है तारक के अंदर, यह वाला हमारा तारक काय ठीक है बच्छों, उपस्तित होता है सुक्राण की पुछ अच्छी तंतू का निर्मार करता है, यह देखे आप देख रहे हैं इसका जो अच्छी त पुछ तंतु आयाई कहां से आया यह यहीं से आया देखिए यह आयाई तो इसका निर्माद कौन करता है तारक काय करता है ठीक है इतना ही इसके मद्धभाग के वारे में आपको पढ़ाना है फिर आम बात करते हैं मद्ध पेस के बागे देखिए मिडिल पीस में कहता है एक गरीवा के पीछे वाला भागे आपको दिख रहा है गरीवा के पीछे वाला भागे सही वात है और इसमें बहुत कम कोस का द्रब पाया जाता है इसमें कोसी का द्रब जो है बहुत कम होता है नाम मात्र के लिए इसमें कोस क का द्रब होता है इसलिए इस कोस्का द्रब को हम कहते हैं मैंचिट कोस्का द्रब देखिए इस प्रकार के कोस्का द्रब को मैंचिट कोस्का द्रब कहते हैं ठीक है आगे देखिए फिर कह रहा है कि मद्ध भाग में माइटो कंड्रिया सरपिलाकार क्रम में अच्छी तंतों के चारो और इस्तित होते हैं देखिए इसमें माइटो कंड्रिया जो हैं सरपिलाकार और अच्छी तंत जो आ रहे हैं इनके चारो और इस्तित हैं ठीक है और माइटो कंड्रिया एक दो तीन चार पांच छेस साथ आठ हमने वनाएं ठीक है तो कहने क्या मतलब कितने हो सकते हैं तो यह बच्छों 15-16 हो सकते हैं एक स्पर्म के अंदर कितने हैं एक स्पर्म के अंदर यह माइटो कंड्रिया है 15-16 हो सकते हैं फिर हमारा आता लाश्ट वाला भाग पुछ भाग क्या कहता है यह सबसे अंतिम भाग है और लंबा भाग है इसी क्याराण सुक्राण जो होते हैं गत्सील एनिकी जो मुमेंट होता है इसी में होता है पुछ तन मिडल फेस एंड टेल एनिकी हेट के जो चार भाग होते हैं उसमें सीर्स गरीवा मद भाग और पूंच होते हैं अगर हम बात करते हैं सीर्स जो भाग हैता है सबसे मुक्य भाग होता है सबसे वड़ा वाग सोरी सबसे मुक्य भाग है इसी में क्या होता है गोला कार के प्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप्रोप् कर सके यानिकी गति कर सके ठीक है फिर हमारा आता है लास्ट भाग जो होता है पुछ भाग यह क्या करता है इसको गति सील बनाता है मतलब गति कराने के लिए उर्जा तो यह देता है लेकिन गति कराता को नहीं पुछ जो हमारा पुछ भाग होता है वो गति कराता है तो आप इस चितर को अच्छे से बना लेंगे और आप इस पूरी derivation या theory को एकदम बहतरीन तरीके से आप note कर लेंगे और learn कर लेंगे इसको देख लिजी screen source ले लीजी इसका और आप इसका भी अच्छे से पढ़ लीजी इसको एक एकर करके screensor लीजी है और अपनी notebook में बच्चों इस कर लीजिए क्योंकि यह जो है बहुत इंपोर्टेंट है और यह आप से सरचना और इस्पर्म के बारे में पूछा जा सकता है लेकिन मैंने जो अहां पर आपको कुछ बैलू बताई है इन बैलू को आपको याद रखना है जैसे एक बार में सकलिटर्म की संकया किती होती है 20-30 कारोulations अगर सामान जर्ण छम्ता की बात करें तो लगवग 40 परश्क्राण वय्क्रेंट \'94 ed kasih wig को us Merci Better और important point क्वएंट वुणता है कि कॉच का दょद में क्योंकि जो मदध भाग में कोस का द्रभ होता क्याहतु क्यों काईते हैं मैंनी आपको समझाया क्योंकि इसमें कोष्ट का द्रभ की मात्रा की मात्रा बहुत कम होतेrates । इसलिए वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप लोग चैनल पर नए वीट करें तो चैनल को सस्क्राइब कर देना तो कि मैं जो भी वीडियो प्लोग स्कूल करें सबसे पहले आपके पास पहुची और आपकी तयारी समय समय पर बेहता धंग से उसके तो आई विल टेकें निश्ट आपके लिए जय हिंद वाई वाई